कहा गया किन्द सरकार, कहा गया राज सरकार, दोस्तों ये जो लॉक डाउन जो बनाया गया है वो कुरोना के चैन को तोरने के लिए बनाया गया है और दोस्तो आज हजारों और लाकों की संख्या में दिल्ली से काम करने वाले मजदूर अपने घर की और पलायन हो रहे हैं वो भी पैदल हो रहे हैं उनके लिए बंस का ट्रॉक का विवस्था किया जा रहा है और उसमें ऐसे ही भरबर के ढोया जा रहा है दोस्तो अगर उसमें एक का भी कुरोना अगर पोजी की पाया गया और वो दिहात में जाते हैं तो कितना बड़ा एक खत्रा बन जाएगा दोस्तो तो इस पे जिस तरह से मोधी सरकार ये लॉकडान करके चैन को तोरना चाहते हैं ये बहुत अच्छा ये कदम उठाया गया है और सब को इसका पालन करना चाहिए लेकिन उसी प्रकार से सुचिए कि जो वहां से पैदल निकल रहे हैं जो बंसों के द्वारा उनको छोड़ा जा रहा है उसमें बीना चेक किये हुए बंस में भरबर के ट्रक में भरबर के उ जो कहिए अभी भी लोग वहां समुह में ग्रूप में लोग निकलते ही हैं अगर एक का भी अगर सहर से जो मजदूर गाउं लोट रहे हैं उसमें अगर पाया गया तो सोचिए कितना संक्रामन जो है बढ़ जाएगा और अगर देहात में ये संक्रामन बढ़ जाता है तो इसको कंट्रोल करना बहुत ही नमुकिन हो जाएगा तो सरकार को इस पर ठोस कदम उठाना चाहिए उसको चेकप करके सब को चेक करके लगभग जितना पॉस्बल हो अधिक से अधिक चेकप करके उनको भेजना चाहिए और जो पॉजिटिव पाई जाते हैं उनको रोक देन करना चाहिए ताकि इस कोरोना के चेन को जो है वो जल्द से जल्द रोका जाए अगर यह सागर नहीं होता है उनको अगर चेकप करके घर नहीं भजा जाता है तो बहुत ही मुशिवत बढ़ जाएगा हम चरपान दिन से यह न्यूज आपको देख रहे हैं तो कोई भी एक पूंसर खगल पतना फ्रों बिहार अस्टे वोम अस्टॉप कोरोना चेन थांकि यू जै हिंद जै भारत